नमस्कार। कल मैंने आपको ये बताया था कि ये लोग दिल्ली पहुंच गए। दिल्ली से इन्होंने अपने तांत्रिक से बात की। तांत्रिक ने इनको बताया था कि आप जो नरमुंड पहने हुए हैं माँ काली और अजय हो गई हैं, आपको उतने ही नरमुंड यानी उतनी ही नरबलियों की आवश्यकता है, आप देख लीजिए कितने उसमें कम हैं। इन लोगों ने घर पे जाके ये गिना और ये पाया कि अब तक 80 या 81 हत्याएं कर ली हैं श्री प्रकाश ने, और इसने कहा कि हमें बाकी की 20 हत्याएं बहुत जल्दी करनी हैं और शायद इसीलिए हमारा समय ख़राब चल रहा है क्योंकि हमने हत्याओं में जो 100 नरबलि हमको देनी चाहिए थी वो हम अभी नहीं दे पाए हैं। इसी बीच में वो परेशान भी था बहुत कि क्यों और कैसे पुलिस उसके पास तक पहुंच रही है। पूरी सावधानी बरती गई, नए मोबाइल ख़रीदे गए, नए सिम कार्ड ख़रीदे गए, गाड़ी पर बैठ के दूर दूर से बात की गई। इसी में आरिफ बिल्डर से भी बात की, आरिफ बिल्डर ने एक हफ्ते का समय दे दिया। फिर ये बार बार बात करते करते इन्हें एक बात और इनके दिमाग में एक इनके मस्तिष्क में आई कि इस समय का सदुपयोग किया जाना बहुत ज़रूरी है और अगर हम नहीं करेंगे तो लोग हमको भूल जाएंगे और फिर पुलिस जिस हिसाब से घेराबंदी कर रही है बहुत जल्दी हम तक पहुंच जाएगी। इसके दिमाग में एक बात ये सवार हो गई थी, जैसा मैंने कल आपको बताया था कि इतना दुस्साहस कौन कर सकता है, लेकिन उस समय तत्कालीन समय में जो परिस्थितियाँ थीं, जो इनके दिमाग में घुस गया था कि हम अगर ऐसा करेंगे तभी राजनीति में आ सकते हैं और एक बार हम राजनीति में भीतर आ जाएंगे तो हम कहीं भी अपना कब्जा जमा सकते हैं। उसे बार बार ये बताया जा रहा था कि माननीय मुख्यमंत्री श्री कल्याण सिंह जी ने बिल्कुल पुलिस को कस दिया है, अलग से यूनिट बना दी है और उनके सिवा बिना उनके आदेश के किसी की कोई हिम्मत नहीं कि उनके घर वालों को छोड़ सके या उनके घर वालों को तंग करने से रोका जा सके। उसकी हिम्मत ये तो नहीं पड़ रही थी कि मुख्यमंत्री जी को कैसे डराया जाए, उनको कैसे धमकाया जाए, लेकिन अचानक इस बीच में बातचीत करते करते उसे किसी से ये पता लगा कि जो ब्रह्मदत्त द्विवेदी जी की हत्या हुई थी उनके लड़के उनसे मिलना चाहते हैं। अनुज और सुधीर ने एकदम साफ मना कर दिया कि यहाँ अभी किसी से मिलना ठीक नहीं है, पता नहीं वो किसके थ्रू आए हैं और इस समय हम लोगों का ख़राब चल रहा है, कौन कहाँ से मुखबिरी कर दे, जाने के आने के रास्ते पर कौन बैठा हो, कब मुलाकात हो। बहरहाल जब उन लोगों ने मना कर दिया तो फ़ोन से ही उनकी बात कराई गई और उन्होंने बताया कि कैसे कैसे उसका उनके पिताजी की हत्या हुई और उसमें कौन कौन लोग थे। ये बात सभी को पता है कि क्या आरोप लगाए गए थे, वो आरोप सच्चे थे कि झूठे थे इस पर मुझे नहीं जाना है, लेकिन क्या आरोप लगाए गए थे।
बातचीत के बाद जब वो बाहर आया तो उसने कहा साहब यहीं पर दिल्ली में ही एक आश्रम है जहाँ पर एक फर्रुखाबाद के ही एक बड़े जो साधु हैं जो राजनीति में भी दिलचस्पी रखते हैं, उनका आश्रम है, और अगर उनको, और वो मुख्यमंत्री जी के बहुत नज़दीक हैं, अगर हम उसको किसी तरह मार देते हैं तो हमारा दो तरह से काम हो जाएगा। एक, मुख्यमंत्री जी के पास ये संदेश पहुंच जाएगा कि कोई कितना भी आपके नज़दीक हो हम उसको मार सकते हैं और आप तक भी पहुंच सकते हैं। नंबर दो कि ब्रह्मदत्त द्विवेदी के लड़कों का भी काम हो जाएगा, उससे कुछ हमें पैसा मिल जाएगा। ये बात सुन के फिर एक बार, जैसा मैं बार बार बताता हूँ कि इस तरह के काम जो बहुत ही डेयरिंग, बिना सोचे समझे या जिसमें जान का भय हो, उसके लिए बहुत जल्दी राज़ी नहीं होते थे अनुज भी और सुधीर भी, लेकिन उसके आगे किसी की चलती नहीं थी। उसने घुड़क दिया, उसने कहा कि सुबह 6 बजे के आसपास हम लोग चलेंगे आश्रम में, आने जाने का स्थान देखेंगे कि वो आके कब बैठते हैं और कैसे उनको मारा जा सकता है। हालांकि सितंबर का महीना था, उसने वहाँ जाके सुबह जाके देखा, चारों तरफ से आने जाने के रास्ते कहाँ बैठते हैं, कहाँ प्रवचन करते हैं, दर्शनार्थी कहाँ से जाते हैं, ये सब उसने देख लिया। लौट के उसने ये बताया कि देखिए अभी कोई कंबल ओढ़ के नहीं आ रहा है, आपको एक महीने और हमें इंतज़ार करना पड़ेगा। जब अक्टूबर या लास्ट में या नवंबर तक जब लोग कंबल ओढ़ के आना शुरू करेंगे यहाँ पर, तो हम आराम से AK-47 लेके आ सकते हैं और बहुत नज़दीक से अपने टारगेट तक पहुँच सकते हैं। फिर भी चांस लेने में उसे कोई पैसों की तुरंत ज़रूरत, तुरंत ऐसा काम कर देना जिससे सब लोग डर जाएं, बिल्कुल शीर्ष, राजनीतिक शीर्ष जो प्रदेश का है वो डर जाए, ये उसके दिमाग में बैठा हुआ था। इसे इन्हीं सब कारणों से ये कहा जाता है कि इतना दुस्साहसी अपराधी, इतना दुस्साहसी अपराधी, इतना ख़राब दिमाग का अपराधी, इतना बददिमाग आदमी कोई शायद उस समकालीन पीरियड में उत्तर प्रदेश में नहीं रहा होगा। ज़बरदस्ती इन लोगों को लेके गया, आने जाने के रास्ते पर सब पर देखा और उस दिन उनका कोई कार्यक्रम नहीं था। अगले दिन फिर बताया गया कि अगले दिन आएंगे। अगले दिन ये फिर तैयार होके गए, अपने सारे असलहे बैग में रखे गए, लेकिन उस दिन सारे दरवाजे आश्रम के बंद मिले। वहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड से पूछा क्या हुआ आज नहीं आएंगे क्या महाराज? तो उसको ये बताया गया कि नहीं, महाराज दिल्ली के बाहर चले गए हैं किसी ज़रूरी काम से और अब वो हफ्ते 10 दिन तक नहीं आएंगे। वो बहुत निराश हुआ। निराश होने के बाद उसने फिर कहा कि एक हफ़्ते का समय ज़रूर दिया है मैंने, लेकिन अब इसका पैसा मिलना बहुत ज़रूरी है आरिफ बिल्डर का। उसने फिर उनको फ़ोन करना शुरू किया। इस बीच में जो 2-3 कॉल उनको की थी और भी बाकी जो कॉल्स थी उसके नंबर निकालने से ये पता लगा कि <clears throat> Arif builder को कॉल करने के कुछ मिनट पहले और कुछ मिनट बाद के भी और नंबर मिले हैं।
उन नंबरों को देखा गया, उनमें से 2 नंबर गोरखपुर के भी थे। गोरखपुर में डीआईजी उस समय श्री एसएन सिंह साहब थे। अरुण कुमार साहब ने उनको नंबर दिया और उनसे ये कहा कि साहब ये नंबर किसी तरह से आप लगवाइए यहाँ पर, क्योंकि इन नंबरों पे बात होती है और ये दोनों ही नंबर लैंडलाइन के नंबर थे। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, मैंने रिकॉर्डिंग का पूरा सेटअप अपने बंगले पे ही लगा रखा है। अरुण कुमार साहब बार बार ये जोर देकर कह रहे थे कि ये बात कहीं आउट ना हो, क्योंकि अगर रिकॉर्डिंग की बात या इन नंबरों के लगाए जाने की बात कहीं पता लग जाएगी तो फिर वो सतर्क हो जाएगा, हम बहुत नज़दीक तक पहुंच गए हैं, हमारे ऑपरेशन में नुकसान होगा। एसएन सिंह साहब ने बहुत स्पष्ट किया कि मैंने अपने घर पे ही ये पूरी यूनिट लगा रखी है और मैं स्वयं बात करता हूँ टेलीफोन के अधिकारियों से, जो नंबर लगवाना होता है उन नंबर को लेने देने का काम मैं स्वयं करता हूँ, इसलिए इसमें परेशान होने की बात नहीं है। नंबर उन्होंने भी लगवा लिया। 7 दिन का समय, 7 दिन के समय से पहले ही उसने फिर फ़ोन किया आरिफ के यहाँ। उस समय फजरुल्लाह थे नहीं, आरिफ ने मना ही कर दिया था फ़ोन नहीं उठाऊंगा। आरिफ के किसी नौकर ने उठाया। नौकर से उसने पूछा श्री प्रकाश ने कहाँ हैं? उनका साहब वो तो है नहीं इस समय, आप बता दीजिए। तो उसने कहा कि बता देना अशोक सिंह का फ़ोन आया था। इतना कह के फ़ोन काट दिया। लेकिन इस बीच में इसका जब नंबर का पता किया गया तो ये भी नंबर दिल्ली से आया हुआ था, जो लोकेशन मोबाइल की मिली वो दिल्ली की थी। ये डिसाइड किया गया 19 सितंबर को कि सभी लोग हम लोग अब दिल्ली चलते हैं। बहुत परेशान हो चुके थे, ताने सुनते सुनते परेशान हो गए थे, अखबारों में देखते देखते परेशान हो गए थे, और जो दबाव था उससे भी बहुत तंग आ चुके थे हम लोग। ये हुआ कि जब पिछले 5-6 दिनों से लगातार उसकी दिल्ली ही लोकेशन आ रही है, हो सकता है कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन तुरंत की मिल जाए कि हम वहाँ उसको नैब कर सकें, उसे पकड़ सकें या उसको उसके अंजाम तक पहुँचा सकें। इतनी दूर से बैठ के फिर वहाँ पर जो हमारी छोटी टीम है संभवतः वो इस काम को अंजाम नहीं दे सकती है। हम सभी लोग 19 तारीख को दिल्ली पहुँच गए। दिल्ली में जैसा मैंने बताया था सत्येंद्रवीर सिंह साहब के और तेवतिया के जानने वाले एक इंस्पेक्टर थे पीपी सिंह, वो आज़ादपुर मंडी के पास ही तैनात थे उस समय। उन लोगों ने वहीं पास में एक होटल में उन्होंने हम लोगों के रुकने की जगह बना दी। वहाँ जाके पीपी सिंह से बात की, क्राइम ब्रांच के लोगों से बात की कि भाई किस तरह से हम इसके मोबाइल को कैसे सुन सकते हैं। तो फिर उन्होंने जो मोबाइल फ़ोन के सीनियर ऑफिसर्स थे उनसे बात की और ये बताया कि साहब ये हो सकता है, लेकिन ये सुनने का काम वो जो है आपको अपने जो मोबाइल पे करना पड़ेगा, उसकी रिकॉर्डिंग नहीं हो पाती है।
पीपी सिंह ने बताया कि हम लोग ये करते हैं कि पुराने जो मोबाइल फ़ोन हैं उसमें जो कान की तरफ जहाँ आप सुनते हैं, जो सुनने वाला स्पीकर है, उसमें पीछे दो होल करवा के जो एक लाल और एक हरे रंग का तार जो स्पीकर में जुड़ता है जिससे आवाज़ सुनाई पड़ती है कॉल की, उससे दो तार निकाल लेते हैं और उसको निकाल के जो लीड होती है टेप रिकॉर्ड में लगाने वाली, वो लीड उसमें बिजली की दुकान में लगवा लेते हैं। छोटे वाले टेप रिकॉर्ड से उसको कनेक्ट कर देते हैं जिनमें छोटे छोटे कैसेट होते हैं, और हम उसी तरह रिकॉर्ड करते हैं। <clears throat> हम लोगों के पास, सबके पास जो फ़ोन थे ढूंढे गए, दो सोनी एरिक्सन के दो पुराने फ़ोन निकले, वो उनको दिया गया और उनको वहाँ सामने दिया कि भाई इसमें आप वो तार निकलवा लीजिए, हम लोगों के पास छोटे कैसेट्स हैं जो लैंडलाइन के फ़ोन हम लोग सुनने के लिए अपने घरों में इस्तेमाल करते हैं, ऑफिस में इस्तेमाल करते हैं। छोटी वाली किट से जो पैरेलल में लगा देते थे स्टैटिक फ़ोन से, और उसमें टेप में लगा के हम लोग रिकॉर्ड कर लिया करते थे। उन्होंने 2-3 घंटे के भीतर ये बनवा लिया और एक रिक्वेस्ट लेटर एसएसपी साहब ने अपनी तरफ से दिल्ली पुलिस को भेजा कि साहब इन नंबरों को हमें लगवा दिया जाए, हमारा सबसे अधिक जो सबसे बड़ा इनामी बदमाश है, हमें उसकी तलाश के लिए इन नंबरों पर उसकी कॉल को सुनना है। <clears throat> कुल 4 या 5 उस समय नंबर थे जिनसे अलग अलग वो बात कर रहा था, उन नंबरों को लगवा लिया गया। उनको सुनने का काम मेरे ही सुपुर्द किया गया कि आप इसको सुनते रहें, रिकॉर्ड करते रहें और जो भी बात हो वो बताई जाए। 19 तारीख की रात तक हम लोग व्यवस्थित हो गए थे। 20 तारीख को नवरात्र शुरू हो रहे थे। मैं व्रत रखता था 9 दिन का और अरुण कुमार साहब पहले दिन का रखते थे। और शाम को मीटिंग हुई बैठ के कॉल किस तरह की आ रही है, तो ये हुआ कि कोई इंपॉर्टेंट कॉल होगी तो ज़रूर बता दिया जाए और तुरंत चलना होगा, तो इस हिसाब से सब लोग यहाँ रहें कि अगर 50, 60, 70 किलोमीटर तक जाना हो यहाँ तो हम लोग जल्दी से जल्दी आधे घंटे में, पौन घंटे में वहाँ पहुँच सकें। क्योंकि जिस तरह से कॉल की बातें आ रही थी कि कोई गुड़गांव से कर रहा है, कभी वो कनॉट प्लेस से कर रहा है, कभी वो मयूर विहार से कर रहा है, इसका मतलब वो गाड़ियों से अलग अलग जाके और अलग अलग जगह पे बात कर रहा है। अगर कोई आइडिया भी लगेगा तो हो सकता है रास्ते में हम लोग इसको इंटरसेप्ट कर लें। अब इस तरह से हर तरफ सोचने की, मतलब कोई पॉसिबल वे, जो भी पॉसिबिलिटी हो सकती है, हर तरह से हम लोग सोच रहे थे। तभी शाम को एक कॉल आई, श्री प्रकाश के वो नंबर जो लगे हुए थे जिसको मैं सुन रहा था, उसमें श्री प्रकाश तो नहीं बोल रहा था, कोई दूसरा बोल रहा था और वो इंक्वायरी पे फ़ोन कर रहा था एयरपोर्ट की। <clears throat> एयरपोर्ट की इंक्वायरी पे उसने ये कहा कि साहब आज यानी 19 तारीख का हम लोगों का 3 लोगों का रांची जाने का टिकट था, लेकिन हम सवेरे की फ़्लाइट थी उसे पकड़ नहीं पाए और वो प्लेन छूट गई। तो क्या इसको इंडियन एयरलाइंस के किसी उसमें किसी दूसरी फ़्लाइट में 22 तारीख की जाने की जो फ़्लाइट है, बल्कि 23 तारीख को जाने की जो फ़्लाइट है, उसमें हम किसी तरह से इसको ट्रांसफ़र करा सकते हैं क्या? <clears throat> Inquiry पे बैठे हुए आदमी ने कहा कि साहब वैसे तो इसका कोई प्राविधान नहीं है, लेकिन आप काउंटर पर आइए, आप टिकट लेके आइए, हम सारी चीज़ें चेक कर लेंगे कि कब छूटा है और क्या उसकी जगह पे हमारा कोई दूसरा पैसेंजर गया था कि नहीं गया था। अगर हमारा टोटल लॉस है तो हम चेंज नहीं कर पाएंगे, वैसे प्राविधान कोई नहीं है। अनुज संभवतः बोल रहा था, अनुज ने उधर से कहा कि मैं ईस्ट वेस्ट एयरवेज़ में रहा हूँ, मैं दिल्ली में मुंबई के दोनों जो इनके हेडक्वार्टर हैं उस पर काम किया है मैंने, और वहाँ तो प्राविधान है। बोले देखिए सब एयरलाइंस का अपना अलग अलग है, ये दूसरे एयरलाइंस का टिकट था और आप उसको इंडियन एयरलाइंस में ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं, इसकी संभावना बहुत कम है। आप सुबह आ जाइए 10 बजे तक, आप आइए, हम अपने यहाँ ऑफिसर से भी बात कर लेंगे, विचार करते हैं क्या ये चेंज किया जा सकता है क्या। तो <clears throat> ये बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन थी, तुरंत बताया गया सबको, और ये तय हुआ कि सुबह 10 बजे तक हम लोग यहाँ से निकल चलेंगे, 9 बजे तक निकल चलेंगे ताकि 10 बजे पहुँच जाएं। नवरात्रि का पहला दिन था, हम लोग भी पूजा पाठ में व्यस्त थे। खैर सभी लोग, अविनाश मिश्रा, अरुण कुमार साहब, तेवतिया, सत्येंद्र वीर सिंह साहब, सब लोग निकल गए और हम लोग वहाँ एयरपोर्ट पहुँचे। डीसीपी एयरपोर्ट सिक्योरिटी से उन्होंने बात कर ली कि भाई ऐसी ऐसी बात है, कोई आदमी अगर अपने 3 टिकट इंडियन एयरलाइंस में शिफ्ट कराने के लिए, ट्रांसफ़र कराने के लिए या एडजस्ट कराने के लिए आता है तो आपका आदमी कोई हमें इशारा कर दे, हम उसे वहाँ से हम उसको डिटेन कर लेंगे, हमें उसकी ज़रूरत है। वो एग्री कर गए। काफ़ी देर तक हम लोग वहाँ बैठे रहे, लेकिन वहाँ किसी तरह की कोई बात नहीं हो पाई, कोई आया ही नहीं। शाम को फिर फ़ोन आया। शाम को ये फ़ोन आया कि ये फ़ोन अब के बाद श्री प्रकाश ने उठाया और फ़ोन सूरज भान का था। सूरज भान ये पूछ रहा था कि आदमी हमारा पहुंच गया था कि नहीं पहुंच गया था। तो श्री प्रकाश ने बताया कि हाँ, आदमी आपका पहुंच गया था, सामान सब दे दिया है। जिनमें उसने जहाँ पे जगह बनवानी थी जगह बनवा के सारा सामान लेके वो यहाँ से रवाना हो गया है। हमें आना था 19 को, लेकिन हम नहीं आ पाए। अब हम 22 तारीख को आएंगे और 22 तारीख को या 23 तारीख को सुबह की फ़्लाइट हमारी है, हम उससे आएंगे और तब तक वो भी जन वाला भी वहाँ पहुँच जाएगा जो सामान लेके गया। उसका आशय था हथियार सब उसने, ये लोग इतना डर गए थे कि उन्होंने कहा साहब अब बाई रोड नहीं जाएंगे, हम बाई एयर जाते हैं। रही बात असलहों की, तो असलहों को हम जन में पीछे सीट के पीछे बीच में कैविटी बना के, इस काम में बिहार के लोग बहुत माहिर थे। तो ये हुआ कि सूरज भान से कहा जाए, वो अपने आदमी भेज देंगे और गाड़ी अपनी भेज देंगे और उसी से हथियार वहाँ इनको रांची जाना था। रांची में इनका कोई काम था, कोई बड़ी हत्या रांची में करनी थी, तो उस लिहाज से वो असलहों को रांची भिजवाने की बात हो रही थी। और उनको ये भी बताया कि हम 23 तारीख को सुबह वाली फ़्लाइट से आएंगे, आप कोई गाड़ी एयरपोर्ट पर भेज दीजिएगा। ये बात जैसे हुई फिर हम लोगों के कान खड़े हो गए कि आदमी गया नहीं और कोई टिकट एडजस्ट कराने नहीं गया और 23 तारीख की ये फ़्लाइट इन्होंने बुक करा ली। बात चलते चलते फिर दिमाग में आया कि वहाँ टिकट काउंटर पे आने की आवश्यकता ही नहीं किसी को, जिसको कराना हुआ होगा उसने अपने किसी ट्रैवल एजेंट से करा लिया होगा, बहुत से लोगों से जान पहचान है, किसी से कहा होगा, दिल्ली में किसी ट्रैवल एजेंट ने नया टिकट इनका करा दिया होगा। हम फिर एक बार खाली हाथ हो गए। लेकिन 23 तारीख को उसको वहाँ से आना है, तो इस आशय से कि चलिए अगर नहीं मिल रहा है तो एयरपोर्ट के भीतर तो बिना असलहों के जाएगा, हम वहाँ से इसको उठा लाएंगे बातचीत करके, फिर हम काम कर लेंगे अपना जो हमें करना है, हम उसके ख़िलाफ़ जो भी कार्रवाई विधिक है वो हम कर लेंगे। फिर इस आशय से अरुण कुमार साहब ने बात की डीसीपी एयरपोर्ट से, काफ़ी उसको समझाया कि सबसे बड़ा इनामी है और इस समय बिल्कुल आफत मचा रखी है इसने, और कोई आसपास का प्रदेश नहीं है जहां इसने कोई हत्या न की हो। एक हत्या प्रीतम सिंह की हुई थी, जो इंस्पेक्टर कुछ दिन तक एसटीएफ में थे लेकिन एसटीएफ से चले गए थे, वो भी उसी के नाम चढ़ी हुई थी। और दिल्ली में लोगों के बीच में ये चर्चा थी कि प्रीतम सिंह की हत्या भी shri prakash shukla ने की है। हालांकि ऐसा था नहीं, लेकिन फिर भी ये काफ़ी हवा में ये बात चल रही थी। ये हत्या गाज़ियाबाद में हुई थी। खैर डीसीपी को ये बात पता थी, उन्होंने बताया कि हाँ साहब ये बात तो है, बड़ा नामी है, बहुत मशहूर है और उसने बड़ी ढेर सारी हत्याएं की हैं, लेकिन हम अपने सीनियर से बात करके इसके बारे में आपको कोई जवाब दे पाएंगे। काफ़ी देर के बाद उसका फ़ोन वापस आया एसएसपी साहब के पास और उसने कहा कि सब भीतर हम आपको ले नहीं जाने देंगे, आप बताएंगे हम उसे गिरफ़्तार कर लेंगे, यहाँ जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस करेंगे, आप उसकी रिमांड बनवा के उसे ले जाएं। हम लोगों ने विचार विमर्श किया, हमने कहा साहब ऐसे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, ये वो उसको तो बहुत अच्छा हो जाएगा, एक बार जेल में चला जाएगा फिर तो अजय हो जाएगा, तमाम अपराधी इस समय जेलों से ही इलेक्शन भी लड़ रहे हैं और जेलों से ही सारा कार्यक्रम कर रहे हैं, ऐसा करना ठीक नहीं है। और ठीक है, हम 4 दिन बाद उसको उससे हमारा मुकाबला होगा, 4 दिन बाद हम उसे देख लेंगे, लेकिन ये हमें मान्य नहीं है। बात तय हो गई और ये तय हो गई कि बिल्कुल ठीक है, हम उसको एयरपोर्ट में घुसने से पहले उठाएंगे। हमें जब पता है कि इस प्लेन से इस इतने बजे उसका टिकट बुक है, वो जाएगा, तो हम उसका रिहर्सल करेंगे।
ये बात कह के हम लोग सब 21 तारीख को वापस लौट आए। ये बात तय हुई कि अब हम 23 तारीख को सवेरे 4 बजे चल के हम लोग 2-3 जगहों से जहाँ से गाड़ियाँ भीतर की ओर आती हैं, ये हम चल के वहाँ ब्लॉक कर लेंगे और हम इसको 22 तारीख को हम इसे चल के वहाँ देख भी आएंगे। बात तय हो गई। तभी सवेरे फ़ोन वहाँ से आली बिल्डर से लखनऊ से, वहाँ उमेश सिंह हमारे बैचमेट, वो हेडक्वार्टर में ही ये फ़ोन कौन सा आ रहा है, किसका फ़ोन आया है, वो फजलुल्लाह से कोऑर्डिनेट करके और बता रहे थे। उनको कोऑर्डिनेट करने का काम दिया गया था कि गोरखपुर में अगर कोई फ़ोन कॉल आती है वो किस नंबर से आती है, वो SN Singh साहब से बात करके उसको कम्युनिकेट करेंगे तुरंत। उन्होंने बताया कि साहब अभी अभी उसकी बात हुई है, फजलुल्लाह पहुंच गया था और ये जो नंबर आया है ये लैंडलाइन का नंबर है और ग्रेटर कैलाश का नंबर है, नंबर ये कट गया है। ये बात कर ही रहे थे, उसके आधे एक घंटे बाद, आधे 45 मिनट बाद या आधे घंटे बाद फिर फ़ोन आया, जो 2 नंबर दिए गए थे गोरखपुर के, कि साहब एक नंबर पे फिर बात हुई है शिव प्रकाश की, जो DI साहब ने अपने बंगले पे लगा रखा था, और उन्होंने जो नंबर बताया वो भी नंबर लैंडलाइन का था और ग्रेटर कैलाश 2 का था। ये बात ख़त्म हुई, तुरंत ही उन्होंने फिर फ़ोन करके उमेश ने बताया कि अभी उसने उस लड़की से बात करनी शुरू की है गोरखपुर वाले नंबर पे, लैंडलाइन के नंबर पे, और अभी बात चल रही है, नंबर वही है जो पहले बताया गया। तीन तीन नंबर, तीन तीन जगह बात की गई और एक ही नंबर से, वो भी लैंडलाइन का। तुरंत आनन फानन में सब लोग तैयार हुए कि चल के देखते हैं। ग्रेटर कैलाश हालांकि वहाँ से 35-40 किलोमीटर दूर था, लेकिन फिर भी हम लोगों ने ये अंदाज़ लगाया कि कल तो उसको हम 23 तारीख को इंटरसेप्ट करेंगे वहाँ एयरपोर्ट के बाहर, लेकिन अगर वो बात कर रहा है, वो किसी के घर से बात कर रहा है या किसी दुकान से बात कर रहा है, PCO से बात कर रहा है, ये बात पता लग जाए तो हमें उसकी हुलिया का पता लग जाएगा कि क्या हुलिया थी। क्योंकि लखनऊ में जो एक दूसरी टीम काम कर रही थी जिला पुलिस की, इस पर वो भांति भांति की अफवाहें फैला रही थी, तरह तरह की खबरें। भाई अखबार वालों को तो एक्सक्लूसिव छापना है, एक्सक्लूसिव एक दिन छपी के साहब उसने दाढ़ी बढ़ा लिया है, पहचानना मुश्किल है। फिर एक दिन छपी के साहब उसने बैंकॉक जाके अपनी प्लास्टिक सर्जरी करा ली है, फ़ोटो लेके ये STF वाले चाहे जितना घूमते रहें उसको फ़ोटो से पहचान नहीं पाएंगे। इस तरह की गुमराह करने वाली बातें बहुत सी अखबारों में छपती रहीं। आज भी जो उस समय के लोग होंगे उन्हें जानकारी होगी किन किन अखबार वालों ने इस तरह की खबर कब कब छापी थी। खैर ये तय हुआ कि चलिए हम लोग चलते हैं, पहले इसका पता लग जाए। थोड़ी देर में दिल्ली क्राइम ब्रांच से जिसके टच में थे सब लोग, उसने ये बताया कि साहब ये ग्रेटर कैलाश 2 में एक PCO का नंबर है।
फिर ये हुआ कि हम लोग चल के पहले उस PCO वाले से बात कर लेते हैं। सभी लोग, हम, अविनाश, तेवतिया, सत्येंद्र वीर सिंह साहब, अरुण कुमार साहब, हम लोग आगे आगे थे, अरुण कुमार साहब पीछे पीछे आ रहे थे कि पहले फर्स्ट हैंड जानकारी कर लें और सब लोग एक ही आदमी से सुनेंगे, नहीं तो फिर एक आदमी पूछेगा, चार आदमी बताएगा, अच्छा भाई लंबाई कितनी थी, तो बोले साहब ये तो नहीं पूछा। तो जो कुछ भी पूछना है सब लोग मिल के पूछ लेंगे, एक उसका फिगर, एक उसका एक आइडिया लग जाएगा कि वो किस तरह का था, क्या कपड़े पहने हुए था, किस गाड़ी से था। अगर गाड़ी का पता लग जाएगा तो ये हम लोगों के लिए ज़्यादा आसान हो जाएगा कि एयरपोर्ट के बाहर ही हम उसको इंटरसेप्ट कर लेंगे और हमारा काम हो जाएगा। हम बहुत, जिसको कहते हैं, बहुत आशा से देख रहे थे कि अब हम बहुत दूर नहीं हैं। एक तो नवरात्र चल रहे थे और मैं माँ विंध्यवासिनी के का बहुत, वो मेरी डाइटी हैं, फैमिली डाइटी हैं, तो मैंने वहाँ कहा भी साहब किसी नवरात्र में हमारा काम हो जाएगा, हम लोग अब दौड़ते दौड़ते थक गए हैं, ताने सुनते सुनते थक गए हैं और सब लोग पूर्ण मनोयोग से काम करेंगे तो अब ये बहुत टारगेट हमसे दूर नहीं है। तो इसी विश्वास के साथ फिर हम लोग वहाँ से निकले कि चलेंगे वहाँ, पहले PCO में पूछ लेंगे वो कैसे है, फिर वहाँ से निकल के एयरपोर्ट का बहुत ही डीप स्टडी कर लेंगे कि किसी तरफ से। उसमें ये था कि हम लोगों के जो पिछले नंबर्स मोबाइल के मिले थे वो कहाँ कहाँ से किए गए थे, वो दिल्ली में एक ही तरफ से किए गए थे। एक आध ही कॉल थी जो दिल्ली की दूसरी तरफ से की गई थी, बाकी सब एक ही तरफ से की गई थी। और ये अंदाज़ लगा कि उस तरफ से अगर कोई चलेगा तो वो एयरपोर्ट पे एंट्री करते समय किस रोड से आ सकता है, ये एक हल्का सा हम लोगों ने फिगर तैयार कर रखा था कि हम ज़्यादा जोर उसी रोड पर देंगे कि हमें वो सुबह वहाँ कम से कम 2 घंटे पहले, फ़्लाइट के 2 घंटे पहले हमें मिल जाए। हमें पूरी उम्मीद थी कि हम इस बार उसको जाने नहीं देंगे, उसको जाना ही जाना है, बहुत होगा एक पिस्टल लेके आएगा, AK-47 लेके, अगर वो होगा भी गाड़ी में तो AK-47 वो गाड़ी में छोड़ देगा, नीचे उतरेगा। रास्ते में ये भी तय किया गया कि जो बैरियर ऑफिशियल वहाँ पे एयरपोर्ट जाने की तरफ लगाया गया है, उसके पहले एक बैरियर दिल्ली पुलिस से बात करके हम लोग अपना लगा लेंगे, और अगर गाड़ी का पता लग जाता है तो उसको रोक लेंगे, नीचे उतार लेंगे, और एक बार पहचान में आ गया तो वहीं पर हम उसको खींच लेंगे, दबा लेंगे, गाड़ी में बिठा लेंगे, जो भी उस समय तत्समय जो भी स्थिति आएगी उसे कर लेंगे। ये सब प्रोग्राम बना के हम लोग वहाँ से चल दिए। धीरे धीरे ग्रेटर कैलाश 2 हम लोग पहुँच गए। वो पता जो दिल्ली पुलिस के क्राइम ब्रांच ने बताया था, हम लोग उस पते पर जाकर पहुँचे। वहाँ पर एक साउथ इंडियन वो थे जो उसके PCO के मालिक थे, बहुत ही पॉश लोकेलिटी थी, और उन्होंने बताया कि हाँ साहब बहुत लंबी लंबी कॉल की है, काफ़ी पैसा उसने दिया है और इन इन नंबरों पे बात की है। उसने तुरंत रिट्रैक्ट करके, रिट्रीव करके हम लोगों को नंबर बताया। हम कंफर्म हो गए कि, तो उसने बताया साहब 2 लोग भीतर आए थे, ये पूछा गया गाड़ी, बोले हाँ साहब गाड़ी उनके पास बाहर थी, एक आदमी बाहर ही था, नीले रंग की सीलो गाड़ी थी।
ये हुआ कि बोले साहब बामुश्किल तमाम 2 मिनट हुए होंगे, अभी वो क्रॉसिंग तक नहीं पहुँचे होंगे। बस एकदम से हम लोगों में जान आ गई, हम लोग भागे वहाँ से। तब तक वो रेड लाइट हो गई, उससे जैसे ही आगे निकले रेड लाइट हो गई और रेड लाइट तक हम लोगों को कोई नीली सीलो दिखाई नहीं दी। लेकिन अचानक अविनाश ने देख के बताया कि ऐसा लग रहा है कि वो सीलो सामने जा रही है, मतलब रेड लाइट क्रॉस हो गई है। खैर हम लोग ग्रीन लाइट का इंतज़ार करते रहे, फिर भागे और थोड़ी थोड़ी दूर पे वो दिखाई रही। लेकिन जब हम लोग गाज़ियाबाद बॉर्डर पे पहुँचे तो फिर वो ये समझने में कम मतलब समझ नहीं पा रहे थे गाड़ी किधर गई होगी। और उनको वहाँ सामने VPN Singh एक इंस्पेक्टर उनके साथ थे, गाज़ियाबाद में पोस्टेड थे, इस बीच में उनको भी बुला लिया था और उनसे कहा था कि ये हम लोग यहाँ पर हैं, इधर से उस तरफ भागने का रास्ता या उस तरफ जाने का रास्ता, वहाँ से दिल्ली जाने का कोई रास्ता अगर हो तो ज़रा सा चेक करके नीली सीलो उनको बताइए। VPN Singh उधर से लौटते समय उसने टेलीफोन पे ये बताया कि सर ये गाड़ी इंदिरापुरम की तरफ मुड़ी है और अभी 5 मिनट पहले मुड़ी है। मैं आगे चल के इंदिरापुरम की जो और चौकियाँ हैं, सिपाही हैं, उनसे कोशिश करता हूँ बैरियर लगा के रोकने की, और अगर ये भी पता लग जाए किस तरफ गई है तो अब वो यहाँ से निकलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इंदिरापुरम अभी बस रहा है और यहाँ पर सड़कें उतनी अच्छी नहीं हैं। तब तक हम लोग भी इंदिरापुरम पहुँच गए। सामने पूछते हुए वो VPN Singh आ रहा था, हम लोग भी पूछते हुए आ रहे थे। लोगों ने बताया, चूँकि सीलो बहुत डिस्टिंक्ट गाड़ी थी उस समय, बहुत कम इस्तेमाल होने वाली गाड़ी थी, बहुत दूर से देखने में बहुत ही लग्जूरियस गाड़ी लगती थी, तो इसलिए लोग उसके बारे में बता रहे थे कि हाँ साहब इधर से गई है। आगे थोड़ी दूर पे एक बैरियर सा लगा दिया गया और सीलो गाड़ी दिखाई पड़ गई। ये बात होगी दिन में 11:30-12 बजे की, 22 सितंबर 1998 की। और आगे थोड़ा सा कच्चा सा रास्ता था और ये हुआ कि पहले इसको या तो कॉर्नर कर लीजिए, क्योंकि इसके पास असलहे सभी तरह के हैं, और उस समय बहुत जोश आ गया कि अगर AK-47 भी होगी तो कोई बात नहीं, हम लोग आदमी में इस समय ज़्यादा हैं, 7-8 आदमी हैं और हम लोगों के पास भी 3-3 AK-47 हैं। खैर जहाँ पर वो इन्होंने पुलिस की एक ड्रम से लगा के एक जगह सी रोक रखी थी, बिल्कुल निर्जन सा इलाका था। ये सीलो वहाँ गई और वहाँ से फिर इसने पीछे होने का प्रयास किया, बैक करने का प्रयास किया। बैक करने पर इसने पीछे जब देखा तो इसे लगा कि इसकी गाड़ी का पीछा हो रहा है। इसने थोड़ी सी तेज़ी दिखाई तो हम लोग अपनी गाड़ी पीछे वहीं सड़क पर एकदम छोड़ के, मैं, सत्येंद्र वीर सिंह साहब, तेवतिया, अविनाश, ये सब लोग दोनों तरफ आ गए और गाड़ी को ऐसा छोड़ा कि वो रास्ता ब्लॉक हो जाए। तब तक पीछे से VPN Singh आ गए। इस बीच में जो सीलो जो बैक हो रही थी, उसने उस झाड़ी में उस तरफ जिधर जंगल सा था, वो उसका जंगल था, बबूल के, अमेरिकन बबूल वाला जंगल था, उस तरफ जाने की कोशिश की, लेकिन एक पेड़ से लड़ गई वो, क्योंकि वो रास्ता नहीं था। दूर से देखने में पगडंडी जैसा था, शायद उसको ये भ्रम हुआ हो कि हम इधर से निकल सकते हैं। वो पेड़ से टकरा गई। उसका पेड़ से टकराना था कि फायरिंग शुरू हो गई। लक हम लोगों के साथ था, जवाबी फायर किया गया। पीछे की तरफ से सब लोगों ने घेरा उसे। थोड़ी देर तक फायर होता रहा, आसपास के लोग आ गए। बहुत इल डेवलप्ड कॉलोनीज थी वहाँ पर, दिन की बात थी। आ गए सब लोग। थोड़ी देर बाद शोर शराबा शांत हुआ। जो तीन लोग उसमें से निकले थे, जो भागने की कोशिश किए थे, सब लगभग लगभग दूर से ही ज़मीन पर दिखाई पड़ रहे थे। लेकिन ये लग रहा था कि अगर पास जाएं और ये ज़िंदा होंगे तो ज़रूर फायर करेंगे। थोड़ी देर तक वेट किया गया, एक दो गोलियां और चला के ये चेक किया गया कि शरीर में कोई हरकत हो रही है कि नहीं हो रही है। तब फिर पास जाके देखा गया, शरीर की और कपड़ों की तलाशी ली गई, उनके वेपन्स, उनके डायरी और कागज़, ये सब उसमें मिले। सब उसको रख लिया गया। एक बार फिर से पहचानने की पूरी कोशिश की गई। वो मोबाइल नंबर जो जिनसे फ़ोन हो रहा था, वो मोबाइल सेट उनके पास मिल गए। उसको चेक कर लिया गया कि वही नंबर हैं जिससे वो बात कर रहा था, जिसका हम लोग जिसको सुन रहे थे। एक बार हम लोग कंफर्म हो गए। फिर वहीं से अरुण कुमार साहब ने ये बात डीजीपी साहब को बताई और 22 सितंबर को ही <clears throat> किसी विशेष बजट सत्र का आयोजन किया गया था। एक दिन का वो सत्र था और जब डीजी साहब को बताया गया तो डीजी साहब ने जो प्रमुख सचिव गृह थे उनको बताया और वो लोग सदन में ही उन्होंने एक छोटी सी पर्ची में, माननीय मुख्यमंत्री जी उस समय बोल रहे थे, बजट प्रस्तुत कर रहे थे, जो भी छोटा बजट था या अनुपूरक बजट था, 22 सितंबर 1998 की बात है। वहाँ उनके सामने एक स्लिप तुरंत भेजी गई कि shri prakash shukla अपने दो साथियों के साथ एसटीएफ के हाथों गाज़ियाबाद के इन्दिरपुरम में मारा गया। उसको जैसे ही पढ़ा उन्होंने, अध्यक्ष विधानसभा अध्यक्ष श्री केशरीनाथ त्रिपाठी जी थे। मुख्यमंत्री जी ने कहा कि मान्यवर, मैं एक विशेष घोषणा के लिए अनुमति चाहता हूँ, थोड़ी देर के लिए सदन की कार्रवाई रोकी जाए। अनुमति मिलते ही उन्होंने वो पर्चा पढ़ के सुनाया कि, और ये कहा बहुत ही प्राउडली ये कहा कि हमारी एसटीएफ ने, हमारी पुलिस ने आज प्रदेश के आतंक का पर्याय बने shri prakash shukla और उनके दो साथियों को गाज़ियाबाद में एक मुठभेड़ में मार गिराया। पूरा सदन पैरों पर खड़ा हो गया, तालियां बजती रहीं। सभी लोगों ने माननीय मुख्यमंत्री जी को बधाई दी। आप समझ सकते हैं कि पता नहीं कितने लोगों के, कितने विधायकों के चेहरे पे खुशी आई होगी और हो सकता है कुछ के चेहरे पर थोड़ी सी मायूसी भी आई हो। हम लोग वहाँ से इस बीच में लोकल पुलिस सब आ गई, एसएसपी गाज़ियाबाद साहब आ गए और तमाम पुलिस फोर्स आ गई। सारा लखनऊ और सारा दिल्ली और गाज़ियाबाद का मीडिया पहुंच गया। वहाँ पे तीनों शवों को उनको सील करके वहाँ से हटाया गया। उन्हें ज़्यादा लंबी प्रोसेस वहाँ करने पर भीड़ बहुत हो रही थी। ये हुआ मॉर्चरी भेज के वहाँ पर इसको सील बंद करा लिया जाएगा। इसी बीच में राजीव रतन शाह साहब का फ़ोन आया। राजीव रतन शाह साहब ने अरुण कुमार साहब से पूछा कि कहाँ हो? उनका साहब हम लोग अब यहीं से सीधे एयरपोर्ट पे चले जाएंगे, हम लोगों को लखनऊ आने का आदेश हुआ है कि वहीं पर हम लोग पहुंचेंगे और डीजीपी साहब वहाँ पे कोई प्रेस करेंगे। राजीव रतन शाह साहब ने कहा कि उसकी बॉडी कहाँ पर है? अरुण कुमार साहब ने कहा कि उसकी बॉडी मॉर्चरी में भेज दी गई है, वहीं पर होगी। उन्होंने कहा कि मैं और मेरी पत्नी उसकी बॉडी को देखना चाहते हैं, क्योंकि मेरे समय में ही उसका एसटीएफ का गठन हुआ था। मेरे समय में ही मेरी पत्नी की जो क्लासमेट हैं, के के रस्तोगी की वाइफ यानी कुणाल की माँ, उनका मर्डर हुआ था और कुणाल की किडनैपिंग हुई थी। तो हम लोग चाहेंगे कि हम बहुत इस ऐसे खूंखार आदमी की, ऐसे आतताई की, ऐसे राक्षस की हम उसको देखें तो कैसा था वो। तो खैर उनको बताया गया। एसएसपी गाज़ियाबाद ने कहा कि हम सब पूरी व्यवस्था करा देंगे। वो दिल्ली में अपने ऑफिस में थे, शायद उस समय प्रसार भारती में थे श्री राजीव रतन शाह साहब। और ये सही था कि उनके ही प्रयास से जो गजट नोटिफिकेशन एसटीएफ का हुआ था, उनके और अजय राज शर्मा साहब के प्रयास से ये खड़ी हुई थी। और जिस समय वो प्रमुख सचिव गृह थे उत्तर प्रदेश के, उसी समय की ये सारी बड़ी घटनाएं लखनऊ की और बाकी जगह हुई थी, वो हुई थी। तो बड़ा नेचुरल सा था, नेचुरल भी था कि वो उसको देखना चाह रहे होंगे। खैर हम लोग वहाँ से सीधे गए होटल, अपना सामान लिया। सामान लेने के बाद एयरपोर्ट की तरफ गए और एक सामान्य फ़्लाइट से हम लोग अमौसी एयरपोर्ट पर लखनऊ के उतरे। जैसे ही वहाँ उतरे तो वहाँ नज़ारा ही बहुत अलग था।
वहाँ कम से कम 5000 व्यक्ति थे। हमारे एसएसपी साहब, तत्कालीन एसएसपी लखनऊ के श्री रजनीकांत मिश्रा साहब थे। पूरी पुलिस फोर्स थी लखनऊ की, सारा rank and file Lucknow police का, सभी एडिशनल एसपी, सभी सीओ, सभी सिपाही, सब इंस्पेक्टर, सब लोग थे। बहुत ढेर सारे बैंड बाजे थे, पता नहीं कितनी टीमें थीं बैंड बाजों की। और हम लोगों के सबके परिवार और बच्चे भी थे। आप उस समय की उनकी खुशी का ठिकाना नहीं था। एक बात और मैं बीच में भूल गया कि जब उसे मार दिया गया और ये कंफर्म हो गया हम लोगों ने उसी को मारा है, तो पहले ये तय गया कि भाई अपने अपने घर में सब लोग बता दीजिए, क्योंकि ऐसा ना हो ये अखबार वाले हैं जाने क्या कौन सी बात अभी चलने लगे और सब परेशान हो जाएं। तो सब लोगों ने अपने अपने घर, मैंने भी अपनी श्रीमती जी को फ़ोन किया और छूटते हुए उन्होंने कहा कि अरे ऐसा संभव नहीं है, तुम लोग नहीं मार पाओगे उसको। लेकिन फिर जब एक दूसरे से सबसे बात हुई तो जब उन्हें कंफर्म हुआ तो आप समझ सकते हैं कि उनको और बच्चों को कितनी खुशी होगी, क्योंकि हम लोगों के बच्चों का स्कूल जाना बंद हो गया था। हमारे दोनों ही बच्चे उस समय बहुत छोटे छोटे थे, स्कूल जाते थे, लेकिन पिछले 5 महीने से उनका स्कूल जाना बंद था। सभी के घरों पे बहुत ही कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की गई थी। कहीं कहीं कमांडोज़ भी हम लोगों के यहाँ भेजे जाते थे। हम चलते थे गाड़ियों से तो कमांडो अपने लेके चलते थे। तो इस तरह से हम लोग वहाँ उतरे और वहाँ बहुत जिसको हृदय से लोगों ने लगाया और बहुत बड़ा स्वागत किया। वहाँ से हम लोग अपने अपने घर पहुँचे। उसी दिन माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो सदन में घोषणा की, मैं उसके इस टीम के प्रत्येक सदस्य को 1-1 लाख रुपए नगद पुरस्कार दूंगा और ये भी घोषणा की इसमें जितने लोग भी शामिल हैं सबको एक एक पद का आउट ऑफ टर्न प्रमोशन दिया जाएगा। हालांकि ये out of turn promotion gazetted officers पे लागू नहीं होता था, लेकिन फिर भी उन्होंने कोशिश की कि इनका रेगुलर प्रमोशन भी समय से हो जाए या अगर समय के पहले किसी सूरत में हो सके तो वो कराया जाए। जिसको इन्होंने निभाया, सबको 1-1 लाख रुपए दिए गए। हम लोग राजभवन बुलाए गए, वहाँ तत्कालीन राज्यपाल महोदय ने सबको एक एक पौधे प्रदान किए। और आप समझ सकते हैं कितना लोगों ने शांति महसूस की और कितना हम लोगों को वहाँ पर कितना अच्छा रिस्पांस मिला। हम लोग भी बहुत खुश थे और कि एक बहुत ख़राब समय से पिछले एक साल से भागते भागते और दौड़ते दौड़ते ये हम लोगों को सफलता मिली थी। हम लोग जब ऑफिस पहुँचे थे तो ऑफिस में वो तमाम लोग जो कभी उससे प्रताड़ित हुए थे, वो तमाम लोग जिन्होंने हम लोगों को उसकी प्रताड़ना के बारे में बताया था वो तो थे ही थे, ऐसे भी लोग थे जिन्होंने नहीं बताया था। ये किसी वजह से वो डर गए थे या जो भी वजह थी, वो भी उनके अंदर भी वो उत्साह था कि उनके सिर से जो खतरा था, जो डर था, वो दूर हो गया।
तो ऐसे सारे लोग वहाँ पे आए। मुझे ध्यान है कि उस समय जो प्रिंसिपल थी करामत स्कूल की, साइमा खालिक, वो भी बेचारी आई थी अपने कुछ टीचर्स के साथ कि साहब मुझे पता नहीं था आप लोग किस कारण से वहाँ आए थे और मुझसे शायद उस समय भूल हुई थी। और भी तमाम जो स्कूलों के लोग थे जिनको गाहे बगाहे ये बाद में पता लग गया कि शायद वो किसी बच्चे की किडनैपिंग के चक्कर में यहाँ घूम रहा था और STF के लोगों ने उसकी जान बचाई या ऐसा होने से बचाया। तो ऐसे बहुत सारे लोग, क्योंकि अखबारों में छप गया था, सारे अखबारों की लीड थी नेशनल प्रेस में, इंटरनेशनल प्रेस में। तो इस तरह से ये पार्ट, ये जो kissagoi मैंने शुरू की थी ये लॉकडाउन के तीसरे हिस्से में, वो आज मैं ये समाप्त करूँगा। मेरा ये कहना था कि इस पूरे एपिसोड में मैंने तो अपनी पहली पोस्टिंग से शुरू की, अभी STF बनी और 22 सितंबर को shri prakash shukla का अंत हो गया। इसके आगे बहुत बड़े बड़े काम STF ने किए, जिनमें से कुछ मैं बता दूं। 14 दिसंबर 98 को ही एक मुठभेड़ हुई जिसमें बबलू श्रीवास्तव गैंग के 4 बदमाश पार्क स्ट्रीट पे कलकत्ता में दिन में मारे गए। एक बड़ी किडनैपिंग के सिलसिले में वहाँ गए थे और उस किडनैपिंग को हम लोगों ने बचाया और बिल्कुल किडनैपिंग के बीच में ही 4 लोगों को मारा गया और उसमें मंजीत सिंह मंगे और सत्य तिवारी, ये दोनों लोग वहाँ पर गोलियों से छलनी पकड़े गए, बहुत दिनों तक अस्पताल में रहे। उसके बाद 12 फरवरी 99 को राजन तिवारी की गिरफ्तारी हम लोगों ने दिल्ली में की। फिर 16 फरवरी 99 को डॉक्टर तनेजा की, बहुत बड़े डॉक्टर हरिद्वार के थे, उनकी किडनैपिंग हुई, उसको सॉल्व किया। 18 मार्च 99 को इलाहाबाद के एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट में एक मयंक सिंह करके लड़का था, उसकी किडनैपिंग हुई, 50 लाख की फिरौती उसमें मांगी गई और इलाहाबाद में उसमें इसके विरोध में तमाम शैक्षणिक संस्थाएं बंद कर दी गई थीं, उसको हम लोगों ने वर्कआउट किया। सबसे बड़ा काम 2 जून 99 को हम लोगों ने किया था। अजीजुद्दीन शेख नाम के एक आदमी को, जो डी कंपनी के लिए काम करता था, उसको, और वो नेपाल के रास्ते आने वाले एक मैसेंजर से AK-47 की सप्लाई लखनऊ में रिसीव कर रहा था, उसको पकड़ा हम लोगों ने। बाद में उसके बहुत ढेर सारे, एक मेयर के ऊपर उसने अटैक किया था, मुंबई के मेयर के ऊपर, जिसमें उनका गनर मारा गया था, और इस तरह के कई हत्याओं में वो शामिल था जो वहाँ दाऊद के लोगों ने कराई थी। उसी में उसका ट्रायल हुआ, लोअर कोर्ट से उसे फांसी हुई, हाई कोर्ट से उसे आजीवन कारावास की सज़ा में उसे तब्दील किया गया और वो आज भी पुणे के जेल में बंद है। ये बहुत ही बहुत ही इसकी जो प्रोसेस थी, उसका जो अपराध था बहुत ही गंभीर किस्म का था। और कैसे कैसे STF ने मिलके, जिसमें वही हमारी टीम थी अरुण कुमार साहब के नेतृत्व में, इस पूरे केस को हम लोगों ने खोला था, जिसके लिए बहुत बार दिल्ली पुलिस, बम्बई पुलिस की क्राइम ब्रांच ने ये आभार व्यक्त किया था। 5 अगस्त को, 5 अगस्त 99 को वहाँ के बनारस के सबसे बड़े कोयला व्यापारी आनंद प्रकाश अग्रवाल की किडनैपिंग हुई थी। किडनैपिंग करने वाले CBI officers के वेशभूषा में टाई सूट लगाए हुए गए थे और ये किडनैपिंग कराई थी आफ्ताब अंसारी ने। आफ्ताब अंसारी बाद में इसने कलकत्ता के अमेरिकन सेंटर में सुबह वहाँ कलकत्ता पुलिस के 4 जवानों को मार दिया था और दुबई में बाद में पकड़ा गया, एक्सट्रेडिशन होके वो यहाँ पर आया और कलकत्ता के इस इंसिडेंट में ट्रायल के बाद उसे भी कैपिटल पनिशमेंट हुआ। अभी भी वो कई जेलों में बंद है। आफ्ताब अंसारी बहुत ही खूंखार अपराधी था, ये भी STF ने इसको वर्कआउट किया था। इस तरह से बहुत ढेर सारे काम टेररिस्ट के उस समय। ये मैं धीरे धीरे आपको STF की ये जो जर्नी 2001 तक, 2002 तक, उसके बाद फिर मैं SP city Lucknow हुआ। वहाँ एक बड़ी घटना हुई थी जिसके बारे में मैं ज़रूर बताना चाहूँगा आपको। ये जो नाज फाउंडेशन में आर्टिकल 377 के हटाए जाने का सुप्रीम कोर्ट में डिसीज़न हुआ, दरअसल इसकी शुरुआत लखनऊ से हुई थी। उस समय हम लोगों ने ये 377 उस समय वैलिड था और उस समय वो ऑफेंस था। एक बहुत बड़ा सेंटर उसका नाज फाउंडेशन का हम लोगों ने पकड़ा था, जिसके बारे में बहुत विस्तार से मैं बताऊंगा कि उस समय ये कैसे हुआ था और कैसे हम लोग वहाँ तक पहुँचे थे और उसके क्या क्या रिपरकशन हुए, फिर वो कैसे वो हाई कोर्ट में उनकी बेल होने में मुश्किल हुई और कैसे उसके जो मुलजिम थे बहुत लंबे समय तक जेल में रहे और फिर वही उस मूवमेंट का आधार बने और फिर वही डिसीज़न, वही क्राइम नंबर और वही अरेस्ट किया जाना उनका, कैसे ऑस्ट्रिया सहित ऑस्ट्रिया, स्पेन और जर्मनी में इसके लखनऊ पुलिस के विरुद्ध वहाँ प्रदर्शन हुए और फिर ये एक आंदोलन सा बन गया और बाद में माननीय उच्चतम न्यायालय ने उसी आधार पर लड़े गए तमाम मुकदमों के सिलसिले में अपना फैसला सुनाया और 377 यानी समलैंगिक अपराधों को उन्होंने अपराध नहीं माना और उसको मान्यता दी। इसके बाद भी और बहुत ढेर सारे ऐसे किस्से हैं जिसमें हमको आपको तमाम चीज़ें सीखने के लिए मिलती हैं। जिस एरा का मैंने अभी जिक्र किया, जिस अपराधी का जिक्र किया, वो उस समय का था जब हम सोशल मीडिया पे नहीं थे, जब हम मोबाइल फ़ोन पे नहीं थे। और मोबाइल फ़ोन के आने के बाद ही, जस्ट बाद ही, और मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल करने के 3-4 महीने बाद ही उसका अंत हो पाया। आज की तारीख में न तो उस तरह का अपराध संभव है और न ही इस तरह के अपराधी संभव हैं। बहुत अच्छा, मैं बार बार नमन करता हूँ आदरणीय TN स्वर्गीय श्री TN Seshan का। अगर ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ना ही होती और वही बूथ कब्जा करने की, मतपत्रों को फाड़ने की, मतपेटियों में स्याही या पानी डालने की वो परंपरा अब तक होती तो लोकतंत्र का स्वरूप बहुत बिगड़ चुका होता। आप जानते हैं कि उस परंपरा में जब ये मतपत्रों से वोटिंग हुआ करती थी तो उस समय जो माननीय जनप्रतिनिधि चुन के आए हैं, आप समझ सकते हैं। और इस shri prakash shukla इसने और सूरज भान जो इनके गुरु थे, इन लोगों ने, इनके दिमाग में क्या था कि कैसे वो अपने लोगों को लड़ा के, विधायकों को बना के, उस समय बहुत राजनीतिक स्थिरता का दौर था, वो उसका फ़ायदा उठा के शासन में, सरकार में आके फिर तो बहुत मुश्किल होता। तो उसके बाद की अब धीरे धीरे टेक्नोलॉजी का ज्ञान बढ़ता गया, STF ने उसका प्रयोग भी शुरू किया और हमने 98 से लेकर 2004 के बीच में उत्तर प्रदेश में जो संगठित गिरोह थे माफिया के, उनको समाप्त करने का कार्य किया। आज मैं ये अनुरोध करूंगा कि आज ये श्रृंखला मैं यहीं समाप्त करूंगा। हमें आप 2-4 दिन का समय दें, कल या परसों में ये क्लियर हो जाएगा कि ये लॉकडाउन आगे बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। अगर नहीं बढ़ेगा तो फिर बाद में कभी मैं आगे की श्रृंखला इसको शुरू करूंगा। अगर लॉकडाउन बढ़ेगा तो इसे मैं 3-4 दिन बाद फिर से जो आगे की हमारी पुलिस की यात्रा है, मैं उसके बारे में आप लोगों के सम्मुख ज़रूर आऊँगा, अपने पुलिस के जो एक्सपीरियंस हैं क्राइम और क्रिमिनल के साथ उसको लेके। आपने इतने दिनों तक सुना, बहुत अच्छे अच्छे टिप्पणियाँ की, सुधार के बहुत ढेर सारे आपने रास्ते बताए। मैं आपका हृदय से आभारी हूँ, हृदय से धन्यवाद करता हूँ। तो अगले 3-4 दिनों तक, अब कल या 29 या 30 में लॉकडाउन आगे बढ़ाया जाएगा कि नहीं बढ़ाया जाएगा, अगर बढ़ाया जाएगा तो उसके तुरंत बाद मैं 3-4 दिन में ही पुनः आपके समक्ष क्राइम के बारे में जो मैं जिनमें लखनऊ पुलिस, STF या मैं स्वयं इन्वॉल्व रहा हूँ, मेरे साथ मेरी टीम ने जो भी क्राइम से युद्ध करते हुए जो चीज़ें जिन पर विजय प्राप्त की है, जिस तरह के क्राइम पे, उसके बारे में आपको मैं ज़रूर बताऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।